हेलो दोस्तों, मैं हूं गौरव एंड इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं AWS की एक नई सर्विस के बारे में जिसका नाम है S3। S3 की फुल फॉर्म क्या होती है? सिंपली सिंपल स्टोरेज सर्विस। ठीक है, यहाँ पे आप स्टोर करके रख सकते हो आपका डेटा। पहली चीज जो दिमाग में आएगी कि गौरव यहाँ पे डेटा स्टोर करके रख सकते हैं, पर कितना? तो दोस्तों AWS जो है वो खुद क्या बोलता है कि आप यहाँ पे इनफाइनाइट डेटा रख सकते हो, जितना भी चाहे उतना डेटा भर भर के रखो वहाँ पे। तो ऐसा AWS, ऐसा AWS बोलता है। अब जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि, कि आपको वहाँ पे डेटा स्टोर करके रखना है, तो आपके दिमाग में एक क्वेश्चन और आ सकता है, गौरव डेटा तो मैं गूगल ड्राइव पे भी रखता हूँ। तो यस, गूगल ड्राइव जो है वो भी एक स्टोरेज सर्विस है और S3 भी एक स्टोरेज सर्विस है, बट यहाँ पे अपने को कुछ ज़्यादा ऑप्शंस मिलने वाले हैं जिनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। एंड ये जो सर्विस है AWS की कोर सर्विसेज के अंदर आती है, बहुत इंपॉर्टेंट सर्विस है। एंड ये जो सर्विस है ये आप लोगों के लिए सीखना भी बहुत ज़रूरी है, चाहे आप एक डेवलपर हैं या फिर चाहे आप एक डेवऑप्स इंजीनियर हैं, आपके लिए ये सर्विस सीखना बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। केवल दो रीज़न बताऊंगा आप लोगों को, मेरे हिसाब से क्लियर हो जाएगा कि हाँ यार ये मेरे को सीखना पड़ेगा। अगर आप एक डेवलपर हैं तो पहली चीज़ ये कि आपके एप्लीकेशन में आप यूज़र से कोई भी फाइल अपलोड करवाते हैं तो उसको कहाँ स्टोर करते हैं? आपके सर्वर पे स्टोर करते होंगे। बट क्या हो कि आपका जो सर्वर है वो क्रैश हो जाए, तो आपका जो एप्लीकेशन है जो भी यूज़र से फाइल लेता है आपको किसी एक ऐसी जगह पे स्टोर करना रहता है जो रिलायबल हो, एंड S3 वो चीज़ है। ठीक है, तो इससे क्या होगा, आपका जो एप्लीकेशन है वो एक स्टेटलेस एप्लीकेशन हो जाएगा कि आप सर्वर पे कोई भी फाइल या फिर कोई भी स्टेट मेंटेन नहीं कर रहे हैं। केवल फाइल के केस में मैंने आपको ये चीज़ बताई है। या फिर आप एक ऐसी website डिज़ाइन कर रहे हैं जिसके अंदर आप वीडियो स्ट्रीम कर रहे हो, तो आप वीडियोस कहाँ स्टोर करके रखना पसंद करोगे? आप यहाँ पे S3 पे आप रखना पसंद करोगे क्योंकि आप इसको बहुत हाई स्पीड से रिट्राइव भी करवा सकते हो। उन सब चीज़ के बारे में अपन आगे के आने वाले वीडियोस में बात करने वाले हैं। बट आपको मैंने कुछ ये यूज केस बताए हैं। एज ए डेवलपर मैंने आप लोगों को दो चीज़ बता दी है। अब अपन बात करते हैं एज ए डेवऑप्स इंजीनियर। मान लीजिए आप लोग टेराफॉर्म पे काम करते हैं। अगर आप टेराफॉर्म पे काम करते हैं तो आपकी जो टी एफ स्टेट फाइल है वो आप यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं S3 के अंदर, पहली चीज़। दूसरी चीज़, बिल्ड प्रोसेस में काम कर रहे हैं जहाँ पे आप आपके एप्लीकेशन का बिल्ड बना रहे हैं। बिल्ड एक जार फाइल हो सकती है, वॉर फाइल हो सकती है, एक डी एल एल फाइल हो सकती है आपके डॉट नेट एप्लीकेशन की। तो आप क्या कर सकते हैं, तो आप आपकी वो जो बिल्ड है उसको आप यहाँ पे स्टोर करके रख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे फिर आप वर्जनिंग इनेबल कर सकते हैं। वर्जनिंग इनेबल मतलब क्या, आपकी आज एक वॉर फाइल है, कल दूसरी आएगी, परसों तीसरी आएगी, तो आप देख सकते हैं कि आई I mean आप वर्जनिंग देख सकते हैं कि पहले दिन ये थी, दूसरे दिन ये थी, तीसरे दिन ये थी। आप उसके पुराने डेटा भी देख सकते हैं। ये चीज़ कैसे होगी ना, ये सब चीज़ मैं करके दिखाऊंगा। अभी केवल आप लोगों को मेरा मोटिव ये है कि मेरे को बताना है कि ये एक इंपॉर्टेंट सर्विस है आपको ये सीखनी चाहिए as a developer, as a DevOps engineer और एज ए इंफ्रास्ट्रक्चर गाइज भी मैंने आपको बता दिया है कि आप Terraform पे अगर काम कर रहे हैं तो आपको ये सर्विस सीखनी चाहिए। उसके अलावा आप लोग क्या कर सकते हैं, S3 सर्विस को आप यूज कर सकते हैं एज ए स्टोरेज और एज ए बैकअप। यूं मान लीजिए आपके पास एक एप्लीकेशन है और वो एप्लीकेशन एक होटल मैनेजमेंट का या एक हॉस्पिटल मैनेजमेंट का एप्लीकेशन है। अब आपके जितने भी होटल्स के बिल जनरेट होते हैं या फिर आपके हॉस्पिटल की प्रिस्क्रिप्शंस जो है वो जनरेट होती है, तो आप उनको यहाँ पे स्टोर करके रख सकते हैं। बट कितनी करोगे? आज से 20 साल पहले भी हॉस्पिटल था और आज भी हॉस्पिटल है। 20 साल का डेटा अगर आप स्टोर करके रखोगे तो लग जाएगी वाट, राइट। डेटा तो ऑफकोर्स स्टोर करना पड़ेगा, बट कॉस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या होता है, AWS के अंदर अलग-अलग टीयर होते हैं कि आपका डेटा अगर फ्रिक्वेंटली एक्सेस कर रहे हो तो आपको उसका ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा, आप उसको इनफ्रिक्वेंट एक्सेस कर रहे हो मतलब कभी कभार एक्सेस कर रहे हो तो उसका थोड़ा कम पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आपकी कुछ ऐसा है कि भाई सपोज यूँ मान लीजिए एक पेशेंट है, वो आपके पास छः महीने बाद आया कि भैया मेरे को मेरा पुराना प्रिस्क्रिप्शन चाहिए, तो आप उसको बोल सकते हो सर आपको ना पाँच दिन बाद आना पड़ेगा, हम पाँच दिन बाद आपको देंगे, अभी आपका डेटा नहीं है, हम लोग केवल दो महीने पहले का डेटा रखते हैं। तो फिर आप AWS को रिक्वेस्ट कर सकते हो कि भाई मुझे वो पाँच महीने पहले वाली वो एक डेटा या वो एक फाइल चाहिए, तो AWS वो निकाल के देगा, उसका पैसा वो और भी कम चार्ज करेगा क्योंकि वो आपको दो तीन घंटे के अंदर वो फाइल निकाल के दे रहा है। ये चीज़ कैसे कर सकते हो ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। उसके बाद में S3 के अंदर क्या चीज़ है कि आप लोग आपकी website भी होस्ट कर सकते हो। अगर आपकी website एक स्टैटिक website है, स्टैटिक website मीन्स क्या कि सर्वर पे किसी भी तरीके की रिक्वेस्ट नहीं जाएगी, आपका पेज एक साथ रेंडर हो जाएगा, ठीक है। जो सिंपली आप यूं बोल सकते हो कि HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट में मिलके बनी हुई हो, ऐसी कोई website आप बोल सकते हो जिसमें किसी भी तरीके का आप कोई API या एंड पॉइंट हिट ना कर रहे हो, ठीक है। अगर आपकी कोई एक ऐसी website है जो स्टैटिक website है तो आप उसको S3 पे होस्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आपको सॉफ्टवेयर डिलीवर करना है तो आप सॉफ्टवेयर डिलीवर कर सकते हैं, मीन्स आपका सॉफ्टवेयर आपके S3 बकेट पे है एंड आप परमिशन दे सकते हैं यूजर को, देन वो वहाँ से उसको डाउनलोड कर सकता है। एंड दोस्तों एक चीज़ और जो मैं आपको एकदम क्लियर कर दूं, मैं आप लोगों को जो जो भी यूज केस बता रहा हूं, मैं ये हर एक यूज केस आपको बताने वाला हूँ, ठीक है, करके बताने वाला हूँ। सो डोंट वरी कि ये चीज़ होगी कैसे, ये पूरे प्लेलिस्ट में अपन यही तो करके देखने वाले हैं आगे के कुछ वीडियोस में। उसके बाद में आप बिग डेटा एनालिटिक्स के लिए भी S3 यूज कर सकते हैं। उसके बाद में एक यूज केस और जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा और जो मेरे को सबसे अच्छा यूज केस लगता है, मैं आप लोगों को वो यूज केस मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। बट उससे पहले मैं आप लोगों को ये चीज़ बताना चाहूँगा कि S3 जो है ये चार्ज कैसे करता है, आप लोगों से पैसा कैसे लेगा। तो यूं मान लीजिए कि आपकी एक बकेट है एंड आपकी उस बकेट के अंदर एक जीबी डेटा है। एक जीबी डेटा का AWS मुझसे कॉस्ट करेगा कि भाई तूने एक जीबी डेटा जो स्टोरेज है वो हम लोगों का यूज कर रखा है तो उसका पैसा देना है।
ठीक है, मैं उस एक जीबी डाटा का पैसा दूंगा, बट वो केवल उस एक जीबी डाटा का पैसा नहीं लेगा, क्योंकि पता चल रहा है कि उस एक जीबी डाटा को पूरा इंडिया या पूरा दुनिया जो है वो उसको डाउनलोड करने लग रहा है। अब जब उस एक जीबी डाटा को वो पूरी दुनिया डाउनलोड करेगी तो AWS का नेटवर्क हिट होगा, राइट, उसकी बैंडविड्थ यूज आएगी। तो AWS आपसे उस चीज़ का पैसा लेगा कि कितना डेटा उसने बाहर भेजा है, ठीक है, उसके बाद में कितनी रिक्वेस्ट आई है उसके हिसाब से भी वो आप लोगों से पैसा चार्ज करेगा। इसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ जब मैं AWS प्राइसिंग मॉडल के बारे में बताऊंगा। बट आप मोटा-मोटा इतना समझ लीजिए कि आपने जो डेटा रख रखा है उसका पैसा लेगा, प्लस कितनी रिक्वेस्ट गई उसका पैसा लेगा, प्लस कितना डेटा लोगों ने डाउनलोड किया है उसका डेटा वो आपसे लेगा। जब वो इन सब चीज़ का पैसा आपसे लेगा, अब मैं मेरे यूज़ केस पे आता हूँ। मेरा यूज़ केस ऐसा है कि यूँ मान लीजिए कि मेरा एक कोर्स है, मैंने कोर्स बनाया एंड वो जो कोर्स है उसकी साइज है पचास जी बी, ओके। तो अब मैं उसको पचास जी बी पैसा दे रहा हूँ AWS को, पचास जी बी डेटा यूज कर, तो अब मैं AWS को पचास जी बी डेटा यूज करने का पैसा दे रहा हूँ। अब कल आप मेरे पास आते हो और मुझसे बोलते हो कि गौरव तेरा ये जो कोर्स है ये मेरे को चाहिए, मुझे खरीदना है, उसकी प्राइस कितनी है हमको ये बताओ। आई मीन ऐसा कोई सिनेरियो नहीं है, जस्ट केवल मान के चलना, पहली चीज़ तो मैं क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं आप लोगों से ये बोलता हूँ कि ये जो कोर्स है इसका मैं आप लोगों से दस हज़ार रुपया लूँगा और दस हज़ार रुपये लेने के बाद में आ, आपको इसको डाउनलोड करना है, ठीक है। अब जब आप पचास जी बी डाटा डाउनलोड करोगे तो AWS मुझे पैसा चार्ज करेगा, और मैं चाहता हूँ कि ये पैसा मुझे ना लग के आपको लगे, तो ये क्या पॉसिबल है क्या S3 में? यस, ये चीज़ पॉसिबल है। कैसे होगी करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो आई I mean mean, मेरे पास मैं केवल स्टोरेज का पैसा दे रहा हूँ, बट अगर आप डाउनलोड कर रहे हैं तो आपको पैसा देना पड़ेगा AWS को कि आपने पचास जी बी डाउनलोड कर लिया, ये इतना आपका बिल आ गया, ठीक है। ये चीज़ कैसे होगी ये मैं आप लोगों को बताऊंगा। मैं तो अब मेरा क्या है, मैंने केवल कोर्स सेल किया है, आपसे पैसा ले लिया, अब जो डाउनलोड है उसका पैसा आप दोगे, बट इसके लिए आपके पास AWS अकाउंट होना ज़रूरी है, बट अगेन चार्ज आप दोगे, मैं नहीं, ठीक है। तो ये भी एक यूज़ केस है जो आई I mean mean, एक अच्छा यूज़ केस है जो मुझे आप लोगों को बताना था। एंड दोस्तों एक चीज़ और जो मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा, जब भी आप कोई भी AWS पे कोई भी S3 सर्विस यूज़ करोगे तो सबसे पहले आपको वहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट करना होता है, एंड वो जो फोल्डर है उसको यहाँ पे अपन लोग बोलते हैं बकेट। और जब आप वो बकेट क्रिएट करोगे तो वो जो बकेट रहेगी उस बकेट को आप किसी भी एक स्पेसिफिक रीजन के अंदर ही क्रिएट कर सकते हो। लाइक या तो आप बॉम्बे में क्रिएट कर दो या यूएस में क्रिएट कर दो या कहीं भी क्रिएट करो, बट आपको एक रीजन सेलेक्ट करना पड़ेगा। बट एक चीज़ यहाँ पे जो आप लोगों को ध्यान रखनी है, जब आप बकेट क्रिएट करोगे तो AWS आपसे उस बकेट का नेम पूछेगा।
एंड जब आप AWS को उस बकेट का नेम बताओगे तो आपको एक ऐसा नेम देना है AWS को जो यूनिक हो, अभी तक उस नाम की कोई भी बकेट नहीं क्रिएट हो, ठीक है। और उस नाम की बकेट ऐसा नहीं है केवल उसे एक रीजन में, ग्लोबली AWS के अंदर किसी भी रीजन के अंदर उस नाम की बकेट नहीं होनी चाहिए, तभी आप वो बकेट क्रिएट कर पाओगे, नहीं तो AWS एरर दे देगा, बकेट नेम और the bucket is already exist, ऐसे करके कोई एरर आप लोगों को मिल जाएगी। तो ये चीज़ जो है ये आपको ध्यान रखनी है। देन एक बार आपने वो बकेट बना ली, देन उस बकेट के अंदर आप आपके ऑब्जेक्ट्स और आपके फाइल अपलोड कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये कुछ छोटी छोटी चीजें हैं जो मैंने आपको S3 के बारे में बताई है, बट जब आप प्लेलिस्ट फॉलो करोगे तो ये केवल इतनी सी चीजें, इतनी सारी चीजें और बची हुई है जो मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है। Like replications, cross region replications, same region replications, ठीक है, versioning enable, access policy, pre sign URL, access logs, ये बहुत सारी चीजें हैं जो अभी बची हुई है। मेरे को बताना नहीं था, मेरे को केवल आप लोगों को मोटा मोटा बताना था कि S3 होता क्या है। अब जब अपन आगे इस प्लेलिस्ट के अंदर मैं आप लोगों को बताऊंगा क्रिएट कर करके, तब मैं आपको वो सारी चीजें बताता रहूंगा और कहाँ पे किस चीज की जरूरत पड़ेगी वो प्रैक्टिकली करके मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।